जमो कश्मीर के पुलवामा के त्राल में स्रक्षा बलू और आतंकियों से मुटभेड हो गई लशकर से चार आतंकी घ्रफदार किये गए पांदीपूरा में बड़ी मात्रा में 10 एक 47, 512 कार्थू, 17 ग्रेनेड पंब दोपिस्टर परामत किये गए गंता अंतर दिवास के मद्देनज अलर्ट जारी किया गया है जमो कश्मीर में 5 अगस से लागू हुए आटिकल 370 गोली का राज्य में दूर संचार सेवाओं को बंद कर दिया गया था अब गंता अंतर दिवास से ठीक एक दिन पहले के इन सरकार ने जमो कश्मीर को तोफ़ा देते हुए मोबाइल इंटरनेट की सुविधा को बाहाल कर दिया है सभी पोस्ट पेड और प्री पेड उपभोगताओं के लिए मोबाइल 2G सेवा शुरू कर दी गई है अलागि सोचल मीडिया से जुड़े एप अप पर फिलहाल पाबंदी लगी रहेगी नर्भिया मामले में दोशियों पवन कुमार खुपता और अक्षे कुमार स्तिंग की याचिका परतली की पटेयाला हाउस कोड में सुनवाई जारी है यूपी दोरे पर आएंगे महरास्ट सी एम उधब ठाकरे साथ मार्च को रामलला के दर्शन करेंगे संजे राउत ने की है आयोधिया आने की पुष्टी आज लगनों में पुलिस मुख्याले के अवनी ओडिटूरियम में कुम्भ मेला सेवा मेडल वित्रन समारो सहित अन्य कारिक्रमों को आयोजित किया गया तो पहर साहित तीन बजे कारिकरम की शुरूआत होगी इसके मुख्याती थी आज यूपी दिवस का तूसरा दिन है आयोजिन का तूसरा दिन महात्मा गांधी की तेड़ सुन्स वी चियनती को समर्पित रहेगा इस दन योगी सरकार अलगलग विभाबुंग की यूजनाओं का लुकवार पन करेगी शाम को साड़े पांच बजे से साड़े शे बजे तक पंडित रवी शंकर म्यूजिकल पाउंडेशन का कारिकरम आयोजित किया चाएगा 26 जनवरी को शाम को यूपी दिवस का समापन हो जाएगा अमेरपूर में मनाए जा रहे यूपी दिवस में शामिल होने केंद्रिय मंतری साधी निरेंजन चियोती यहाँ पांची उन्होंने कारिकर में भाग लेते हुए अच्छा कारिकरने वाले लोगों को समानित किया C.A. को जरूरी बताते हुए परतशनों को उन्होंने विरोधियों की साज़िश पताया साधी नेरंजन जियोती ने ग्रहमंत्रिया मिश्चा के उस बायान का समर्थन किया जिसमें उन्होंने अखिलेश यादव से C.A. पर पहस करने की शिनोती दी थी आयोध्य में आज विश्व हिंदू परिश्चत के अवज परांत की दो दिवर्सिय योजना बैठक शुरू हो रही है बैठक मुख्याले कारसेवक पुरम में शुरू होगी विश्व हिंदू परिश्चत के 25 जलू के पताधिकारी इस बैठक में शामिल होंगे बैठक में रहेंगे माजूद और आज शाम तीन बजे शुरू होगी ये बैठक कल शाम चार बजे तक बैठक का समा पर जूँगा दसवे रास्य मत्यदाता दिवस पर उत्राखन गे राजभवन में कारिकरम का आयूजन किया गया राजपाल बेबी रानी मौरया ने रीप चड़ा कर कारिकरम की शुरूआत की कारिकरम में 18 साल पूरे करने वाले ने मत्यदाताओं का सम्मान भी किया गया सीएम रावद द्वारा प्रदेश में हो रहे सीए के विरूद में धरना प्रदाशिन कुछ जामिया और कश्मीर के आए खुसपैटियों द्वारा कराई जाने के बायान पर कॉंग्रेस प्रदेश अध्याक्ष फ्रीतम सिंग ने साब कहा कि उत्राखन भारत का ही हिस्सा ह ऐसे में कोई भी आस सकता है ऐसे में ये कहना कि कोई यहां आकर भड़का रहा है ये बात ठीक नहीं है प्यजेबी विधायक अनीता कमला का दर्द चलका है विधायक ने तना द्यक्षपर राज की अटारे में ला परवाही का आरूप लगाया विधायक अनीता कमल ने पुलिस महानि दिशक डियम और S.P. को خटल कर शिकायत की है अनिता कमल आलापूर विधान सभासे विधायक है उत्राखन में आंगनबाडी वर्कर्ट्स का धरना जारी है 50 दिन से ज्यादा समय से आंदोलन रत आंगनबाडी वर्कर्ट्स को मनाने में सरकार पूरी तरह से सफल साबित हो रही है बेतन बढ़ाने और अलग-लग मागउ को लेकर आंगनबाडी वर्कर्स धरने पर है परदेश में आगनबाडी वर्कर्ट्स अपने मागउ को लेकर रैली निकाल रहे हैं और सरकार के खिलाफ यहां जमकर नारे बाजी की जा रही है उनका कहना है कि सरकार लगातार मांगो के अंदेखी कर रही है लंबे समय से मांगो को लेकर आंदोलन रत होने के बाद भी कोई कारवाई नहीं की गई सरकार की तरफ से दिया जाने वाला वेतन इतना कम है कि घर चलाना भी ठीक से नहीं हो पाता आंगरबाडी वर्कर्स का कहना है कि छबिश जनवरी तक मांगू को मान लिया जाएगा तो वो सभी आंदूलन समाप्ट कर वापस अपने काम पर लौट जाएं सी-ए के खिलाब पिछले तीन दिनों से हल्दवानी में चल रहा मुसलि महिलाओं का धरना आज समाप्ट हो गया सी-ए कानू को लेका धरने पर बैठे परदशनकारियों ने नैनिताल के वरिस्ट पोलिस अधिक्षक सुनील कुमार मीना और ग्यापन उनको ग्यापन दिया और उनके बाद रासकान गाकर अपना धरना समाप दिया सी-ए के खिलाब धरने पर बैठी माईलाओं के घर चले जाने के बाद ही पुछासने राहत की सांस की अलगी स्स्पी सुनील कुमार मीना का कहना है कि इतिहात के रूप में अभी पुलिस फोर्स बन भूल पूरा शेतर में तैनात रहे गी 27-28-29 जनवरी को फिर से मुस्विम समुदाय धरने की बात कह रहा है उसको देखते हुए भी सुरुक्षा के पूरे इंतजाम पहले से ही किये खाय है आम तोर पर मद्दान के दौरान पूलिस करमचारी मद्दान कराने और विवस्ता बनाने में बियस्त रहते हैं ऐसे में अधिकांश करमचारी अपने मद्दान को उप्योग करने से चूक जाते हैं जिसके चलते गोदवाल डूईवाला ने सभी पॉलिस करमचारियों को मददान दिवस के मौके पर मददान करने की शबत दिलाई है जिस दोनाव पॉलिस करमचारी खुद भी मददान करेंगे और जनरता को भी मददान करने के लिए जागरूट करेंगे लगनव में आर नाइन टीवी का खबर का असर हुआ है आर नाइन टीवी पर खबर दिखाए जाने के बाद एरपूर्ट आथारिडी ने कदम उठाया है करोना वाइरस से बचाब के लिए डॉक्टर की मांग पर लगनव एरपूर्ट पर 24 घंटे डॉक्टर माजूद रहेंगे पहले सिर्फ डॉक्टर दो घंटे यहां रहा करते थे देहरादून में आए दिन होने वाले सरकासों और चौ। चल्द सही कराने के नर्देश भी दिये जा चुके हैं कानपूर के जी जी एस वी एम कालेज की एम बीबीएस की स्टुडेंट्स ने आत्मत्य अकाली खुदखुशी के बाद मिलाज चात्रागा सुसाई नोर्ट स्कूल के समय भी तीन बार खुदखुशी करने की कोशिश की थी सुसाईड के बारे में परजिनों को पता नहीं था कानपूर के हीरा कारूबारी होते देसाई पर बैंकों की हैरान करने वाली धरिया दिली सामने आए 20 सब फीजदी से ज्यादा लोन खाते डूप जानी की वज़े से खुद विले की दहलीज पर खड़े इंडियन ओवर्सीज बैंक ने उदे देसाई को खैरात की तरह लोन बाटा पांच करोड़ों की संपत्ती बंधक रखकर 500 करोड़ का रिंड सौप दिया गया बंधक संपत्ती को बेचकर इंडियन ओवर्सीज बैंक एक फीजदी से ज्यादा रकम नहीं वस्तू लेगा परनतांते दिवस को लेकर एस पी चंदूली ने पुलिस फोर्स के साथ यूपी बिहार बाटर पर चेकिंग अप्यान छेडा इस दौरान बिहार से यूपी आने और जाने वाली गालियों की सखन चेकिंग की गई चेकिंग के दौरान एक कार से बैग में 15 किलो चांदी के साथ दो लोगों को पुलिस ने गिरफ़तार किया इसके अलावा पुलिस में बिहार से आ रही बस एक कोईटल कांजे के साथ तीन तसकों को भी गिरफ़तार किया जन से फिलहाल पूचताच जारी है चेंदोली के पंडित दीन द्याल उपाधिया जन्चन पर जियार पी और आर पी एफ को बड़ी कामियाबी मिली यहां एकी शक्स के पास एक करूर 18 लाप रुपए बरामत किये गाए है दरसल चेकिंग के दोरान दो नंबर प्रिक्वाम पर एक यूवफ भारी बैक के साथ लिखा बैक की तलाशी के बाद पैसे बरामत गुए ये यूवफ वारा नसी इसे पश्चिम बंगार के दुरगा पुर्चा रहा था फिलाल जियारपी आरूपी को हिरासत में लेकर कारवाई में चुटी हुई है पहली नजर में ये पैसा हवाला का लग रहा है जियारपी ने इंकम टेक्स समेथ तमाम एजेंसियों को इसकी सूचना दे दी है बागबद के सिंगा भली आहीर धानक शेतर में पुलीस और गौत तसकरों के बीच मुटफेड हो गई मुटफेड में पुलीस ने केरा बंदी करते हुए तीन तसकरों को किरफतार कर दिया दो तसकर मौके से भागने में कामियाब रहे तसकरों के पास से प्रती बंदित का मवीशियों की भारी मात्रा में मास दरसल परामत हुआ इस सभी तसकर गेंग बना कर दरसल पश्यों के मास की तसक्री किया करते थे चंदोली में याथा याद के नाए नियमों को लेका शासन पर शासन का सुस्तरवया सामने आ रहा है चंदोली नैशनल हाइवे पर डाइवर्जन होने के बाद ओबर लोड़ी ट्रकों का संचारन ध्रडलने से चल रहा है आलम यह कि नौबुपूर ब्रिच पर रूस बैसर से सत्ता टन बालू लदे ट्रक चले आ रहे हैं रोड़की के टोड़ा खलियानपूर गाउं में सेना और गामेड एक बार फिर आमने सामने आ गए सेंक्रो ग्रामेडों ने आर्मी अधिकारियों से रास्ता खुलवाने की मांग को लेकर सूर्दार प्रदेशन किया आलगि इस रुक्षा की डिस्टी से सेरा ने गेट लगा कर रास्ता बंद करने के पोश्चिशे देश कर दी हैं और तलब है कि पिछले लंबे समय से गामेड़ा आर्मी परिसर्च दे रास्ता खुलवाने की मांग पर अड़े हुए है अली घर से एक चौका देने वाली खटना सामने आए महला शेखान अपर कोट में बेटा बहु अपनी बजर्ग मां को घर में बंद कर दस दिन के लिए तूर पर चले गए मां से मिलने आई बेटी को घर के दरवादे पर ताला देखकर शक हुआ उसने आसपास के लोगों की मदद से ताला तोवाया तो देखा बुजर्ग मांक अदमरी हालत में कमरे के अंतर बंद पड़ी थी इस पूरी खटना का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल भी हो रहा है राए बरेली में बश्रावाद अनक शेतर के महरबान खेला गाओं में उस वक्ता प्रात्ता प्री का माहौल पैदा हो गया जब जब जमीनी विबात के चलते शाचाली का कड़ा खोदने पर तो पक्षों में जमकर लाटी डंडे चल गाए इस दोरान दोनों पक्षों के चालों गम्पी रूप से जखमी होगा है वही घटना की खबर मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन पारवन में सभी को अस्पताल पहुंचा आया रामपुर में सस्रॉालियों ने अर्बन होनी की वजह से दामाद को लोही की रौट से वार कर मौत के खाट उतार दिया रितक सस्रॉाल में अपनी पत्नी को लेनी गया था मौत के परिजनों के तहरीप पुलिस ने हत्या का मुकदमा दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है आजमगड में गाउं में छे साल की मासूम के साथ दरिंदगी की गई शुकरवार की राद मा के बगल में सोई बच्ची को दरिंदे उठा ले गए और एक के बाद भी हूशी की हालत में गाउं के बाहर फैंकर भाग निकले बोर में बच्ची को अस्पताल में भर्टी करवाया गया गटना के सूचा मिलने पर पॉलिस गटना साल पर पाउंची बच्ची का हाई चाल जाना और फिलहाल कारवाई की जा रही है लालकुआ थानक शेद्र के गौला नदी के दिवरामपुर खनन निकासी नेट पर गौला नदी में खनन करने वाले एक शमी की संदिक दपारी स्थितियों में मात हो गाई शमी की माउस से वर्ण विभाग और सिलापर शासन में हर कंप मच गया शमी की पहच्चान तीस वर्षी भुपेंदर के रूप में की गई है जो बरेली यूपी का रहने वाला है एक अस्पतार में इलाज की जगे मारपीट हो रही है आगरा के एक नामी हॉस्पिटल में स्टाफ के लोगों को शराब पीने से रुखना भारी पड़ गया अस्टाफ के लोगों ने जब हॉस्पितल में श्राप पीने से मना किया तो कई दबंगा अस्पताल में घुसका स्टाफ के लोगों के साथ मार फीट पर उतारूर हो गाए घटना का पूरा मामला सीची टीवी कैमरे में कैऴ हो गया पिलाहल मामले में इस सिकंद्रा थाने में पांच लोगों के खिलाप मुगदमा धर्च किया गया है आगे की कारवाई शुरू कर दी गई है कानपूर में प्रेमी के घर पहुंची प्रेमीका की हालत दपे कड़ गई प्रेमीका का पिता जब युपती को लेकर अस्पताल पहुंचा तो डॉक्टरों ने उसे मृत खुशित कर दिया गटना की जानकारी पर अस्पताल पहुंचे अमृता की युपती के पारिजनों ने प्रेमी पर दुश्करम के बाद अत्याखा आरूप लगाया पुलिस में प्रेमी और उसके पिता को पूश्टाच के लिए हिरासप में ले लिया है वेटर नोडर के तनका और धानाई इलागे में हतेवा काओं में गैस सिलेंडर लीक होने से किचन में भायंग कर आग लगई गैसे जिंसी की लापरवाही की वज़े से एक बड़ा हासा यकीनन तल गया राजिपूर के पते उल्लापूर गाउं के पास ट्रक की एक टकर से एक गाउंवाली की माथ हो गई तो घटनां से नाराज गाउंवालों ने जो ट्रकों को आग के हवाले कर दिया खट्रागी जानकारी मिलते ही, मौके पर भारी पोस्पोर्स मौके पर पहुंची, पाइल प्रिकेट की मदद से फिर आग पर काबू पाया गया। लगनाओ के थाना नाखा के चार बाल बसादे पर अच्छानक खड़ी बस में आग लग गई, देखते ही देखते ही देखते ही रोडवेस की बस धूधू कर जलने लगी, सुचा मिलने पर दमकल की गारीों ने आग पर काबू पाया, बस टेंड पर फिलहाल आग से कोई बस में शॉट सर्किट की वज़े से आग लग गया, लगता देख बस में बैठे लोगों ने ड्राइवर और कंड़क्टर को तुरंत सूचना दी, ड्राइवर और कंड़क्टर की सूच बूश के चलते बढ़ा हासा टल गया, दोनों ने आग पर काबू पाया, बस में आई बहराइच के सुमेरपुर काउं के पास हाईवे पर बड़ा हासा हुआ, याक्रियों से भरी दो रोडवेस बसों में टकर हो गए, आसे में कई लोगों के खायल होनी की खबर है, दोनों बसे बहराइच और चार बाग डीपो की थी लगनाओ एक्स्प्रेस वे पर एक तेजर अफ़तार कार बे काबू होकर डिवाइडर से चाटकराई जिसमें दो लोग अंभी रूप से सखमी हो गए, मौकर पर पहुंची पोलिस ने खायलों को अस्पतार में बढ़ती करवाया, जिए दोनों को युदी, इलाच दिया च यह बताया, यह भी जा रहा है कि और यह से आगरा आते समय नेंद की छपकी आने के कारण यह हाथसा हो गया पुरंद शहर के जिला कारगार में शराफ के नशे में धोतर सिपाही ने खोद को गोली मार ले, इसससी पाही ने अपनी लाइसंसी रिवल Vadoclar से एक हवाई फायर के बाद अपने ही पेर में गोली मार ली, आनन फारना में खायल सिपाही को मेरिट मेडिकर सेंटर सेंटर मुल रूप से खायल सिपाही मतुरा का रहने वाला है पिछने 70 सालों से यूपी पुलिस का मान सम्मान रही 303 राइफल विदाई ले रही है उत्रपरदेश पुलिस को 1945 से अपने सेवाएं दे रही ती 303 राइफल को 26 जनवरी को सस समान विदाई दी जाएगी 303 राइफल इतिहास हो जाएगी 26 जनवरी के बाद से पुलिस कर्मियों के कंदों पर 303 राइफल की जगे इंसास LLR और AK-40 जैसी आधुनी के राइफल दिखाएं देगी राजे में चल रहे सी ए के परदशनों पर पुलिस की पहरी नजर है डीजी आश्यो कुमार ने समी जिलों के एस पी को सक्त निर्देश दिया है कि कहीं भी परदशनों में कोई उग्रता देखने को मिली तो पठोल कारवाई की जाएगी डीजी आश्यो कुमार का भी कहना है कि राजे का माहौल खराब करने के लिए कुछ तरारती तत्व अलदवानी पहुंचे है नेंताल एस एस पी मामली की जाँच कर रहे हैं पितारागर में भाजपा ने संगठन को मजबूत करने की कवायत तेज कर दी है जिला संगठन प्रभारी कैलाश शर्मा की मौझूद की में आज सभी मंडलों का गठन किया गया साथी कारे करताओं के बीचे समयदारियों का भी पटवारा किया गया इसके रावा जिले के सत्रा मंडलों के कारे समयतियों का भी गठन किया गया है उर्जा परदेश उत्रा खंड में बिजली की बच्चत को लेकर सरकार गंभीर है कि सरकार बिजली की बच्चत को लेकर गंभीर है जिसको देखते हुए एक के बाद एक सोलर स्कीम की शुरुआत राज्य में की गई है वहीं अब किसारों के लिए सरकार स्कीम लेकर आ रही है जिसमें बेचली और डीजल से चलने वाले पानी के पंप को सूलर से जोड़ा जाएगा देरदून परदेश के चार पाड़ी जिलो में अगली 24 घंटों के तुमारान हलकी बारिश और परपारी की संभावना है तो वहीं नेचले लाकों में बादल चाय रह सकते हैं बादल विभाग के मताबिक मैदान इलाकों में सुभी के साथ घंटा कूरा हूँ सकता है तो वहीं देरा दून उत्तरकाशी चमूली डूद्र प्रियाग पितार अगर जिलो के अधीक उचाये वाले इलाकों में परपारी होने की भी आशनका है भारत में करोना वाइरस का खत्रा बढ़ रहा है केरल में चीन से लौटे साथ लोगों को निगरानी में रखा गया है इन लोगों को एकर स्वास्ते विभाग बेहर सतरक है और कई लेवल पर इनकी निगरानी की जा रही है चिनके नैशनल हेल्ट कमिशनर ने बताए कि अब तुर्की में भुकम की वज़े से भारी तबाही मची है इस भुकम में तुर्की के कई अमारते जमीन दोस हो गई वहीं अब तक 18 लोगों की मौत भी हो गई ये भुकम इतना तीवरता कि इसके चटके पर उसी मर्कोई रिया इराक स्तीरिया और लेबनान में भी महसूस किय रियक्टर स्केल पर भुकम की दीवरता 6.7 मापी गई भुकम से करीब 10 बिल्डिंग जमीन दोस हो गई सबसे जा नुकसान पूर्वी इलाचिंग प्रांत में हुआ भुकम की वज़े से करीब 200 से ज्यादा लूप सक्मी है प्रभावे तराकों में राहत बचाव अभियान तेजी से चला आजा रहा है आईपिल के पूर्फ चियर में राजी शुकला ने वियस्तर शेडियूर के मामले में कप्तान विराट कोहली का समर्तन किया है उन्होंने शुकरवार को टूइट किया कि सीओ ने भारतीय टीम के लिए बेहद खराब शेडियूर बनाया है दोनी भी मौजूद थे नुशत भरूचा और महमाज जीशान आयूब काम कर रहे हैं इस फिल्म का नर्देशन अंसल महता ने किया है कंगना रानूत जल्दी ही रोनी स्क्रूवाला के प्रोडक्शन में बनने जा रही फिल्मे एरफोर्स पालिट का करदार नुभाती नजर आएंगी सरवेश मेवाला के नर्देशन में बनने वाली इस फिल्म का टाइटल तेजस रखा गया है ट्रेक्स के मताबिक दो हफते पहले ही उन्होंने इस फिल्म को साइन किया है और इसकी शूटिंग जुलाई से शुरू हूँ वारून धबानो शदाकुपूर के फिल्म स्ट्री टांसर 3D शुकरवाल को रिलीस हुई है फिल्म को क्रिटेक्स से काफी सबर्दस्तर रिस्पॉंस मिला है रेमो डिसूजा दौरा डारेक्टिस फिल्म के स्ट्री टांसर 3D के पहले दिन के बॉक्स आफ़ेस करेक्शन की जानकारी सामने आई है ट्रेड एनलिस्टर रमिश वाला की रिपोर्ट के मताबगी के फिल्म ने पहले दिन 11 करोल की शानदार कमाई की है वालिवोड एक्टर सेफ अलिखान और आलिया फरनीचर वाला स्टारर फिल्म जवानी जानिमन साथ परवरी को सिनेमा खरों में रिलीस होने जा रही है आशिक मिशाज अंदास में नजर आ रहे हैं ये गाना ही मेख है और साब 1994 में रिलीस होई फिल्म ये दिल लगी का है